नमस्कार छात्रों, स्वागत है आपका आप ही की संस्कृत कक्षा संस्कृत विद सीके में। आज हम पढ़ेंगे कक्षा सप्तम का संस्कृत और आज का पाठ है अष्टमः पाठः भोरमदेवः। चलिए प्रारंभ करते हैं। छत्तीसगढ़ क्षेत्रस्य अनेकानि प्राचीन मंदिराणि ऐतिहासिक स्थलानि अद्यापि छत्तीसगढ़स्य समृद्धिं गौरवशाली परंपरां स्मारयन्ति। छत्तीसगढ़ क्षेत्र के अनेक प्राचीन मंदिर और ऐतिहासिक स्थान आज भी छत्तीसगढ़ की समृद्धि और गौरवशाली परंपरा की याद दिलाते हैं। एवमेव एकम स्थानम अस्ति, उनमें से ही एक स्थान है सह भोरमदेवः, वह है भोरमदेव। तो कवर्धा जिलांतर्गत षोडश किलोमीटर दूरे सतपुड़ा विंध्याचल पर्वत श्रेणीनां मध्ये प्रतिष्ठितः। कवर्धा जिला के अंतर्गत 16 किलोमीटर दूर सतपुड़ा विंध्याचल पर्वत श्रेणियों के मध्य में स्थित है, प्रतिष्ठित है। अस्य मंदिरस्य वैशिष्ट्येन अयं छत्तीसगढ़स्य खजुराहो इति अभिधीयते। इस मंदिर की यह विशेषता है कि यह छत्तीसगढ़ का इसे छत्तीसगढ़ का खजुराहो भी कहा जाता है। मूल भोरमदे भोरमदेवस्य मंदिरं न केवल छत्तीसगढ़ प्रदेशस्य अपितु संपूर्ण देशे ऐतिहासिक पुरातात्विक धार्मिक दृष्ट्या महत्वपूर्णं स्थलम् अस्ति। भोरमदेव का मंदिर न केवल छत्तीसगढ़ प्रदेश की अपितु संपूर्ण देश में ऐतिहासिक, पुरातात्विक और धार्मिक दृष्टि से ऐतिहासिक, पुरातात्विक और धार्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थान है। वस्तुतः जनाः भोरमदेवं गोंड जातीनाम् आराध्यदेवः इति मन्यते। वस्तुतः लोग भोरमदेव को गोंड जा गोंड जातियों का आराध्य देव मानते हैं। अस्मात् कारणात् अस्य मंदिरस्य नाम भोरमदेवः जातम्, जिस कारण से इस मंदिर का नाम भोरमदेव हुआ है। वस्तुतः जो भोरमदेव है गोंड जनजातियों, गोंड जो जाति हैं उनका आराध्य देव हैं, इस कारण से इस मंदिर का नाम भोरमदेव हुआ। अगला, इतिहासकार सर अलेक्जेंडर नीधम महोदयस्य अनुसारेण एतत् मंदिरं विष्णुमन्दिरम् आसीत्। इतिहासकार सर अलेक्जेंडर निधम महोदय के अनुसार यह मंदिर विष्णु मंदिर था। पहले जो यह मंदिर था वह विष्णु मंदिर था। कालांतरे गोंड शासकैः पूर्व स्थापित लक्ष्मीनारायणस्य प्रतिमाम् अपसार्य शिवलिंगम स्थापितम। कालांतरे बाद में गोंड शासकैः गोंड शासकों के द्वारा पूर्व स्थापित लक्ष्मी नारायण की प्रतिमाम मूर्ति को अपसार्य निकाल करके शिवलिंगम शिवलिंग स्थापितम स्थापित कर दिया गया। मंदिरे उत्कीर्ण है उत्कीर्ण लेखैः वास्तुकलाभिश्च परिलक्ष्यते। मंदिर में आपको खुदे हुए लेख जो पत्थरों में लिखे जाते हैं, लिखे हुए रहते हैं, जो प्राचीन की प्राचीन हैं, और वास्तुकला भी दिखाई देखने को दिखाई दे सकता है, दिखाई देता है, वहाँ परिलक्ष्यते दिखाई देता है। यत मंदिरम इदम एकादशे ख्रीष्टाब्दे निर्मितः, कि यह मंदिर जो है ग्यारहवीं शताब्दी में निर्मित किया गया है। यह जो मंदिर है वहाँ जो खुदे हुए लेख हैं और वास्तुकला हैं उनसे पता चलता है कि यह मंदिर ग्यारहवीं शताब्दी में बनाया गया है। नागरशैल्यां पूर्वाभिमुख मुख्य प्रवेश द्वारम अस्ति। वहाँ का जो मुख्य प्रवेश द्वार है वह पूर्वाभिमुख है, अर्थात उसका जो मुँह, मुख्य जो प्रवेश द्वार है उसका जो मुँह है वह पूर्व की ओर है, पूर्व की ओर है। और वो जो है द्वार जो है नागर शैली में है। तो वहाँ का जो मुख्य प्रवेश द्वार है पूर्वाभिमुख और नागर शैली में है। अस्मिन् मंदिरे द्वारत्रयमस्ति। इस मंदिर में तीन द्वार हैं। कितने द्वार? तीन द्वार हैं। भोरमदेवस्य मंदिरस्य निर्माणे खजुराहो उड़ीसायाः कोणार्क स्थित सूर्य मंदिरस्य वास्तुशिल्पस्य अनुकृतिः परिलक्ष्यते। ये खजुराहो जो है उड़ीसा स्थित कोणार्क, उड़ीसा का जो कोणार्क में है सूर्य मंदिर, उसकी वास्तुकला शिल्प का अनुकृति वहाँ दिखाई देता है। मतलब से मतलब जैसा कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है वहाँ जो है उसकी जो वास्तुकल वास्तुकला जो है सेम, मतलब एकदम सिमिल, बहुत ही समान है। दोनों मंदिर का जो सुंदरता है, दोनों मंदिर का जो बनावट है वह समान है। तो भोरमदेव का मंदिर का जो निर्माण है खजुराहो के उड़ीसा स्थित जो कोणार्क है वहाँ के सूर्य मंदिर की वास्तुकला का अनुकृति जो है वहाँ पर दिखाई देती है। मंदिरस्य गर्भगृहे गरुड़ स्थित गर्भगृहे गरुड़ स्थित भगवतः विष्णोः प्रतिमा पंचमुखी नागः नृत्यतः गणपतेः अष्टभुजी प्रतिमाश्च सन्ति। मंदिरस्य गर्भगृहे, मंदिर के गर्भगृह में गरुड़ स्थित भगवान विष्णु की प्रतिमा, पंचमुखी नाग, नृत्य करते हुए गणपति और अष्टभुजी प्रतिमा है। मंदिर का जो गर्भगृह है वहाँ गरुड़ स्थित भगवान विष्णु की प्रतिमा, पंचमुखी नाग, नृत्य करते हुए गणपति जी और अष्टभुजी प्रतिमा स्थित है। गर्भगृहे मुख्यतः शिवलिंगमेव मंडितमस्ति।
गर्भगृह में मुख्यतः शिवलिंग ही सुशोभित है। पहले क्या था, भगवान लक्ष्मी नारायण की मूर्ति थी, फिर गोंड शासकों ने उसको क्या कर दिया, निकाल करके शिवलिंग स्थापित कर दिया। मंदिरम निकषा मुख्यतः शिवलिंगमेव उमा महेश्वर काल भैरव द्विभुज सूर्य प्रतिमा शिव प्रतिमाश्च सन्ति। मंदिर के निकट उमा महेश्वर काल भैरव द्विभुज सूर्य प्रतिमा और शिव की प्रतिमाएँ हैं, मूर्तियाँ हैं। मंदिरस्य उत्तर दिशि, मंदिर के उत्तर दिशा में एकः विशालः सरोवरो अपि अस्ति, एक विशाल सरोवर भी है, तालाब भी है। भोरमदेवस्य समीपे, भोरमदेव के समीप में अन्येषु दर्शनीय स्थलेषु, अन्य दर्शनीय स्थान चौरग्रामस्य निकटे आयताकारं पाषाणनिर्मितं मंडलामहलम् अस्ति। भोरमदेव के समीप में अन्य दर्शनीय स्थान चौरग्राम के समीप आयताकार पत्थरों से बना हुआ मंडला महल है। चौरग्रामस्य समीपे इष्टिका पाषाणेन निर्मितम् एकं मंदिरं छेरकी महलम् इति नाम्ना ख्यातम्। चौरग्राम के समीप में ईंट और पत्थरों से बना हुआ एक मंदिर छेरकी महल के नाम से भी प्रसिद्ध है। अस्य मंदिरस्य समीपे नैकापि अजा अस्ति। इस मंदिर के समीप में एक भी बकरी नहीं है, एक भी जो है बकरी नहीं है। तथापि मंदिरस्य गर्भगृहे अजायाः शरीरेण निःसृतं गंधं जनाः अनुभवन्ति। इस मंदिर के समीप में एक भी बकरी नहीं है, फिर भी मंदिर के गर्भगृह से बकरी के शरीर से निकलने वाला जो गंध है उसका लोग अनुभव करते हैं। इसीलिए जो है उसको छेरकी महलम बोला जाता है, क्योंकि छत्तीसगढ़ी में बकरी को जो है छेरी बोला जाता है, इसीलिए उस मंदिर का नाम छेरकी महल है। एतदेव अस्य मंदिरस्य वैशिष्ट्यम् अस्ति, यही इस मंदिर की विशेषता है। पावस वसंतयोः काले, पावस वर्षा और वसंत काल में हरितिमाच्छादित पर्वत श्रृंखलानाम अंके स्थित भोरमदेवस्य मंदिरमस्ति। अर्थात पावस वर्षा ऋतु और वसंत काल में, वसंत ऋतु के समय हरियाली से आच्छादित पर्वत श्रृंखलाओं की गोद में, अंके मतलब होता है गोद में स्थित भोरमदेव का मंदिर है। अस्य मोहक दृश्यानि वीक्ष्य, इसके मनमोहक दृश्य को देख करके जनाः आश्चर्यार्णवे, अर्थात लोग आश्चर्य के सागर में निमज्जन्ति, डूब जाते हैं। प्रतिवर्षे चैत्र त्रयोदशम्याम तिथौ, प्रत्येक वर्ष चैत्र माह की त्रयोदश तिथि को अत्र त्रिदिव दिवसत्रयस्य, यहाँ तीन दिन के लिए या तीन दिन का पारंपरिक मेलापकः आयोज्यते, पारंपरिक मेला का आयोजन होता है। पर्यटन विकासस्य दृष्ट्या, पर्यटन विकास की दृष्टि से अयं मेलापकः शासनेन भोरमदेव महोत्सवः इति नाम समायोज्यते। पर्यटन विकास की दृष्टि से यह मेला शासन के द्वारा भोरमदेव महोत्सव के नाम से मनाया जाता है, आयोजित किया जाता है, समायोज्यते। धन्यो धन्यो भोरमदेवः शिवमस्तु, धन्य हो भोरमदेव, कल्याण हो। आशा है यह जो भोरमदेव पाठ है आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए, लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।